अज़िए अज़िए आपका मेजबान मिस्टर फिर्टू आज की एक नहीं और डिफरेंट वीडियो के साथ खिदमत में आपकी हो चुका है हाजिर और आप देख रहे हैं मिस्टर फिर्टू तो दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत एहम है फ्लर्ट से रिलेटेड और इससे पाकिस्तान रेलवे को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है खुदाना कास्ता मैं नहीं चाहता के ऐसा हो लेकिन जो इस टाइम हम न्यूस पर देख रहे हैं और कौन कौन सी किन एरियाज में रेलवे लाइन्स एफेक्ट हो सकती हैं वो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और इसके साथ हम आज करेंगे रेल पैनिंग अगर टाइम से क्रैची एक्सप्रेस भी लहोर से निकलती है तो हम उसका एक्षिन भी देखेंगे यहां से तो दोस्तों मैं मजूद हूँ धरमपुरा किनाल के बिलकुल किनारे ठीक है और यह धरमपुरा अंडर पासिस हैं यहां पर और यहां से आज हम करेंगे रेल पैन प्रेंशन जो यहां से यार्ड है तकरीबन तीन साड़े तीन किलो मीटर है लेकिन यहां से जब ट्रेनें गुजरती हैं तो एक अच्छी स्पीड में गुजरती हैं उमीद यही है कि फास्ट एक्षिन होगा और यह वीडियो आप पसंद करेंगे लाइक कमेंट शेर भी कर आते हैं तो इंशाला हम फिरेंगे आने वाले टाइम में और शाली मार एक्सप्रेस का रिव्यू का बहुत पूछा जा रहा है कि इसका रिव्यू करें और देखें कि फैसलाबार रूट पर कैसी गाड़ी आज-गल जा रही है कोशिच करूंगा कल या उससे एक दिन छोड कर शाली मार एक्सप्रेस का रिव्यू ज़रूर करूं और जो फलट से रिलेटेड अपडेट है तो वह आज की इस वीडियो में आपको मैं दूँँगा तो लहोर का जो मोसम है वो इंतहाई ठंडा इस टाम धूप भी अगर हलकी हलकी निकर रही है सुबा भी बारिश होई थी तो इस धूप का पता नहीं लाग रहा तो अभी फिलहाल यहां से ट्रैफिक का जो सिलसला वो जारी है यह देखें तो आपसे कुछी देर में पाग बिजनस जाफर एक्सप्रेस और कोशिश मैं करूँगा कि मैं आपको जैसे के बताया कि क्रैची एक्सप्रेस को भी कवर करके जाओं फाइफ आप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस का एक्शन देखेंगे और आ रही है सामने से जंडी भी लहरादी गई है और मिलो मेरे फ सेगमेंट का हिसा बना लिए तो इसी तरह पुरी दुनिया में आप कहीं पर भी मजूद हैं जल्दी से अपनी प्यारी सी पिक्चर भेज़ दे मुझे डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक मजूद है और मेरे इस सेगमेंट का हिसा बन जहें जिसका नेम है मिलो मेरे फैंस के साथ तो फाइफ अब ग्रीन लाइन एक्सप्रेस एक अच्छी स्पीड में उमीद है कि हमें थ्रू पास करेगी जी यू फोर्टी की क्यादत में अच्छी स्पीड में आपसे पूछा था कि लहौर में कितने जंचेन है तो नुमान मलिक ने only वाहिद राइट आंसर दिया और लहौर में चार जंचेन है और ये आप देख सकते हैं इनके नेम भी उन्होंने यहां पर मेंचन किये और आज का स्वाल ये है कि इलामा इक्बाल एक्सप्रेस के पाकिस्तान रेलवे के पास कितने रैक मुझूद है एक टाइम पर ठीक है तो ये आपने मुझे बताना है जो सबसे पहले राइट आंसर देगा नुमान मलिक साब सेकेंड राइट आंसर सबसे पहले दे सकते हैं इसके बाद इनके तीन राइट आंसर रह जाएंगे इसी तरह पांस वालों के जो आप कोई भी मुकमल करेगा और जीतेगा जूनी की ओरिजिनल हैंड परी तो दोस्तो फाइफ अप ग्रिन लाइन एक्सप्रेस का एक्शन देख ली है अब पाग बिजनस या इलामा इकबाल का एक्शन हमें देखने को मिलेगा तो दोस्तो नाइन आप इलामा इकबाल एक्सप्रेस जैड सीउ ठर्डी की क्यादत में एक अच्छी स्पीड के साथ त्रू पास करने के लिए रेडी दोस्तो दो ट्रेनों के हमने एक्शन देख ली हैं और अब जड़ा हम बात करेंगे फ्लड सिच्वेशन की कि क्या सूर्ते हाल बन सकती है दोस्तो आने वाले दिनों में मैकमा मोसमियात ने मजीद बारशों का इमकान जाहिर कर दिया है इस पर दो जो पाकिस्तान रेलवेस की एहम ब्रांच लाइन्स हैं एक सरगोदा जांग शोरकोट वाली और एक राइविंट से लोदरा तो वहां पर लगता है सातलूज और द्रयाय चनाब लगता है सरगोदा जांग शोरकोट ब्रांच लाइन वाली को तो आने वाले मजीद टाइम्स में जैसे के आपने न्यूस भी देखी होगी इंडिया आइंदा 24 से 36 गैंटे बहुत एहम है इंडिया पानी छोड़ने जा रहा है चनाब में अगर अगर इर्दगिर्थ इलाकों में आप रहते हैं और मुझे देख रहे हैं , तो आप इस टाइम उस रीवर की जो इस टाइम सिच्वेशन है वो देख सकते हैं की रीवर पहले ही बरा हुई है और अगर इंडिया इस द्राइच नाप में पानी छोड़ता है तो जाहर बात है इसके जो देगर इजलाव और दिहात हैं और जैसे के हाफजाबाद जंग इन एरियाज में जितने भी दिहात हैं फलर्ड वर्निंग जारी कर दी गई है और सियाल कोर्ट के गिर्दो नुआ में भी फलर्ड वर्निंग जारी की गई है और इसके साथ साथ द्राइच सतलूज इसमें भी सलाव का खर्चा है तो इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि द्रियाच सवाथ में पहले ही दर्मयाने दर्जे का जो सहलाव है वो रिकॉर होकर जाना है द्रियाइस हिंद में जैसे जैसे यह पानी अपने अपने द्रिया को क्रॉस करेगा और इसके जो गिर्दो नुआ में जो देहात हैं छोटे छोटे शहर हैं वो मजीद एफेक्ट होने का खर्चा है तो जैसे के ब्रांच लाइन हाफजाबाद और जहंके देख लें और इसके साथ कंगनपुर यह जो ब्रांच लाइन है राइविंट से लोद्रा तो यह भी एरियाज एफेक्ट हो सकते हैं तो अगर बारशे मजीद होती हैं जैसे के लहौर में आज भी बारिश हुई मसलसल तीन से चार रोज से तेज बारिश होती है और द्रैय रावी में भी इस टाइम जो पानी की सता है वो बलंद हो रही है तो मैं आपको फलर्ड का इस वज़ा से बता रहा हूँ आपने लास्ट यह देखा ही होगा कि फलर्ड से रेलवे को कितना नुकसान हुआ और इमकान इस टाइम जो कंफ्यूजन है 50-50 आप समझ लें कि इमक यहां अगर बार्शों का सिलसला जारी रहता है द्रियाओं में पानी की सता बढ़ती है तो हमें सिंध में भी पिछले साल वाले जो मनाजिर है वो देखने को मिल सकते हैं दूआ यही है कि पाकिस्तान रेलवे का जो ट्रेन उप्रेशन है वो कभी भी बंद ना हो और यह इ इसे कहा था कि बरास्ता साहीवाल सुबा के टाइम चला दिया जाए और उसका मुझे बहुत रदे अमल आया कि हमें एक ट्रेन कोईटा के लिए वाया फैसलाबाद चाहिए तो दोस्तों दूआ यह है कि यह गाड़ी बहाल हो और मैं तो कहा रहा हूँ कि गाड़ी चलनी च तो दूआ करें कि जल्द जल्द इस गाड़ी की बहाली की डेट आए जिस तरह से फलड सिच्वेशन क्रेट हो रही है और हो सकता है कि मज़ीद ट्रेने आने वाला एक से डेड़ मान ना बहाल हो देखा जाए अभी कुछ भी कहा नहीं जा सकता तो जैसे इस गाड़ी की ज एसला बाद चलाया जाए तो एक भाई थे उन्हाने मुझसे इंस्टाग्राम पर कॉंटेक्ट किया और उन्हें अपनी पूरी तफसिल दी कि लियाकतपूर के लिए यह गाड़ी थी लियाकतपूर स्टाप नहीं है तो इसकी भी आवाज उठाएं जी बिल्कुल तो पार्ग बिजनस एक्सप्रेस थर्टी फॉर्ट डाउन चार बज कर पचास मिनट पर लहौर जंचन से आज की डेट में हुई रवाना और काफी स्पीड भी है गाड़ी तो मज़ा आएगा इसका एक्शन देखने का भी फ्लड अपडेट के साथ साथ चार ट्रेनों का एक्शन मैं आपको इसी वीडियो में दिखा चुका हूँ अब तक और अब उमीद यही है कि जाफर एक्सप्रेस का एक्शन हम देखेंगे तो दोस्तो 40 डाउन जाफर एक्सप्रेस जी इउ फोर्टी की क्यादत में हमें यहां से करने जा रही है थ्रू पास पांच बच कर 17 मिनट पर और एक घंटा लेट है इस टाइम और उमीद यही है कि एक अच्छा एक्शन हमें यहां पर देखने को मिलेगा जाफर एक्सप्रेस का कि सुवड़ मिल 동ट क्रальच कि और उमी एक्सप्रेस जेए सिक्वाफर एक जाईएव्द्द बाणろう चांच जी तो मेरे प्यारे दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मिस्टर फिर्टू ने आपको पांच ट्रेनों के एक्शन दखाए उमीद यही थी कि दीगर ट्रेन्स की तरह जाफर एक्स्प्रेस भी सपीड एक्शन हमें देखने को मिलेगा लेकिन नहीं मिला सहलाबी सूरते हाल आने वाले दिनों में क्या बनती है और ट्रेन अपडेट जो राइट अपडेट होगी वो मिस्टर फिर्टू आपके साथ शेयर करता रहेगा तो अगर अभी ताका मेरे चैनल पर नहीं है तो जल्दी से मेरे चैनल मिस्टर फिर्टू को कारने सब्सक्राइब बैल आइकों को कारने प्रेस ताके मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके क्योंके हम फिरते हैं इसके साथ ही आज की इस वीडियो में मिस्टर फिर्टू आपसे चाता है इजाज़त अल्ला फीर